कहना आज सामने आए हैं। एतराज़ कमीशन में आकर भी किया जा सकता था, सच को सामने आने से क्यों रोका जा रहा था? जिसके साथ दिफाई की जानिब से ये भी कहा गया कमीशन ने समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक के लिए मुल्तवी कर दी है। नीलम बताइए, गैर
बाजी आपका पार्सल आया।
कितने पैसे बता रहा है?
छः हज़ार बाजी।
चलो ठीक है, मैं आ रही हूँ, पार्सल लो तो मैं पैसे लेकर आ रही हूँ। ले लिया?
जी बाजी।
पैसे दे दिए?
जी बाजी।
चलो गेट बंद कर दो, फिर ये सारा सामान लेकर अंदर आ जाओ। आ जाओ, ले जाओ, ड्राइंग रूम में रख दो, मैं आ रही हूँ।
जी।
अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel Tarab Khan vlogs. I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुछ बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के cleaning products शेयर कर रही हूँ। ये cleaning products वर्थ बाइंग हैं या नहीं, इसके लिए तो आपको मेरा वीडियो पूरा देखना पड़ेगा। अच्छा, ये cleaning products ऑर्डर करने से पहले मेरे जहन में तीन चार बातें थी, पहले मैं वो आपके साथ शेयर कर दूँ। देखिए, मेरे घर में तो हेल्पर्स हैं, वही सारा काम देखती हैं, लेकिन अगर ये हेल्पर्स छुट्टी पर चली जाती हैं या किसी भी वजह से काम छोड़कर चली जाती हैं तो पीछे मुझे सारा काम खुद मैनेज करना पड़ता है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स ऑर्डर करूँ कि अगर मेरी हेल्पर्स किसी भी वजह से मुझे अवेलेबल ना हों तो मैं अपना एक काम को किस तरह से इजीली मैनेज कर सकती हूँ। सेकेंडली, अभी भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो हेल्पर्स पर डिपेंड नहीं करते हैं, बल्कि अपने घर का सारा काम खुद करते हैं। तो ऐसे लोगों के लिए काम को आसान कैसे बनाया जा सकता है, तो ये पॉइंट भी मेरे माइंड में था। मैंने सोचा कि ऐसे प्रोडक्ट्स कुछ ऑर्डर ज़रूर करवाने चाहिए जो जिनसे ऐसे लोगों की हेल्प हो सके जो अपने घर का सारा काम खुद करते हैं। तीसरी बात ये कि ऐसी ख़वातीन जो जॉब करती हैं और अपनी जॉब की टाइमिंग और मसरूफ़ियत की वजह से घर में हेल्पर्स नहीं रख सकती हैं, बल्कि शाम को घर का सारा काम आकर ख़ुद करती हैं, तो उनके लिए भी ये प्रोडक्ट्स काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं। फोर्थ वन is के ऐसे घर जिनमें मेल हजरात काम करते हैं, क्योंकि अगर उनकी वाइफ्स जॉब पर जाती हैं तो फिर मेल हजरात काम करते हैं, और अगर मेल्स जॉब पर जाते हैं तो फिर वाइफ्स काम करती हैं। मतलब ऐसे घर जिनमें हस्बैंड वाइफ मिलकर काम करते हैं, तो कुछ ऐसे प्रोडक्ट्स मैं देखना चाह रही थी कि जिन्हें मर्द हजरात भी ईज़िली यूज़ कर सकें। अपने घर का काम करना कोई बुरी बात नहीं है और औरत पर कोई फ़र्ज़ तो नहीं है ना कि उसी ने अपने घर का काम करना है, तो मर्द और औरत दोनों को मिलकर अपना घर संभालना चाहिए। एनी how, आज मैं आपको ये प्रोडक्ट्स दिखाऊंगी, इनका डेमो भी दूंगी और मुझे कैसे लगे, ये वर्थ बाइंग हैं या नहीं, ये भी मैं आपको सारा बताऊंगी। सारी चीज़ें मैंने खोल ली हैं और सबसे पहले जो चीज़ें असेंबल करने वाली थी उनको मैं असेंबल कर रही हूँ आहिस्ता आहिस्ता। उसके बाद हम चलेंगे मेरे घर के फर्स्ट फ्लोर पर, वहाँ जाकर हम इसका डेमो देखेंगे, क्योंकि नीचे तो भाई मेरी पूरी फैमिली बैठी हुई है और मेरी जो पूरी फैमिली है वो बिल्कुल डिस्टर्ब होना नहीं चाह रही। मेरे बच्चे भी कह रहे थे कि मामा आपने जो भी अपनी वीडियो शूट करनी है वो आप ऊपर जाकर शूट करें, तो मैंने कहा आप लोग टेंशन ना लो, मैं ऊपर जाकर ही अपनी ऑडियंस को सारा डेमो दूंगी। तो यहाँ पर ये Spray mop है, इसको मैं असेंबल कर रही हूँ और चलते हैं जी, देखते हैं कि ये सारी चीज़ें कैसे वर्क करती हैं। सारी चीज़ें मैंने दराज से ऑर्डर की हैं, मैं आपको बताऊंगी कि आपने ऑर्डर कैसे करनी है और जैसे जैसे मैं एक एक चीज़ का डेमो आपको दूंगी, साथ साथ मैं आपको ये भी बताती जाऊंगी कि ये आपने ख़रीदनी है या नहीं और इसकी प्राइस कितनी है, ये भी मैं आपको बताऊँगी। सबसे पहले तो मैं आपको रिव्यू दे दूं ये Plastic broom का। ये Plastic broom है, प्लास्टिक की फूल झाड़ू। इसके जो ब्रिसल्स हैं वो प्लास्टिक के बने हुए हैं। नॉर्मली घर में जो हम झाड़ू यूज़ करते हैं वो भूस या भूसे के बने हुए होते हैं और आपने देखा है कि उनको उस उन झाड़ुओं को इस्तेमाल करना कितना मुश्किल हो जाता है। मतलब कचरा समेटना तो एक तरफ, उस झाड़ू का भुस समेटना ही एक अजाब बन जाता है। साथ के साथ उसमें से उसकी जो स्टिक्स होती हैं वो भी गिरती रहती हैं। ये जो प्लास्टिक का फूल झाड़ू है ये बहुत ही कन्वीनियंट है। इसका अपना कोई भूस, कोई इस तरह का रफड़ या चक्कर नहीं होता, ना ही इसमें से ये प्लास्टिक के जो ब्रिसल्स हैं वो गिरते हैं, झड़ते हैं। इसकी प्राइस मैं आपको बता देती हूँ, इसकी प्राइस है जी दो सौ छियासठ रुपये, एक सौ उन्नीस रुपये मुझे इस इस पर जो है डिलीवरी चार्जेस पड़े हैं। टोटल मुझे तीन सौ अट्ठासी रुपये का ये झाड़ू पड़ा है। ये वॉशेबल झाड़ू है, गंदा हो जाए तो आप इसको ईजीली वॉश भी कर सकते हैं। अभी आप देख रहे हैं कि वैसे भी मेरा घर साफ़ सुथरा ही होता है, ये इतना सा बस डस्ट वगैरह जी जो थी वो इकट्ठी हुई है, इसमें कोई भूस कोई इस तरह का चक्कर नहीं है। मुझे ये झाड़ू बहुत पसंद आया है, आप लोग दराज से इसको बाय कर सकते हैं। लेकिन दराज से कोई भी चीज़ ऑर्डर करने का तरीका यही होता है कि आपने जो भी चीज़ ऑर्डर करनी है तो पहले आपने उसके रिव्यूज़ चेक करने हैं। यहाँ पर मैं ख़ुद भी लगा कर देख रही हूँ, पहले मैंने अपनी हेल्पर को कहा था कि तुम लगा कर देखो और मुझे बताओ। यहाँ पर मैंने सोचा कि मैं ख़ुद भी लगा कर देख लूँ कि मुझे लगाने में कैसी फ़ील होती है। तो मुझे तो बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट लगी, हैवी भी नहीं है, हल्की सी है, बड़ी जल्दी जल्दी झाड़ू लग जाता है। तो अब देखें दराज पर कोई एक शॉप नहीं होती है, दराज पर काफ़ी ज़्यादा शॉप्स होती हैं, ठीक है ना। तो मैं शॉप तो नहीं अब आपको बता सकती, I don't know मैंने किस शॉप से बाई की है, लेकिन दराज पर चीज़ें ऑर्डर करने का मेरा यही तरीक़ेकार है कि मैं जब भी कोई चीज़ ऑर्डर करती हूँ ना तो मैं पहले उस शॉप के रिव्यूज़ पढ़ती हूँ, जहाँ के रिव्यूज़ सबसे अच्छे होते हैं मैं वहीं से ऑर्डर करती हूँ। अब हम चलते हैं जी अपने Spray mop की तरफ, और इसकी मुझे बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी क्योंकि जब भी मेरी हेल्पर्स छुट्टी पर होती हैं या अक्सर तो काम ही छोड़कर चली जाती हैं, तो मुझे मॉपिंग करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होती थी।
डायरेक्ट इसी में डाल दो ना। बस हाँ अब इसमें पानी दिखाओ ऊपर करके।
चलो अब इसमें पानी भर लो।
अच्छा, तो इस Spray mop की खासियत ये है कि इसमें एक बॉटल लगी हुई होती है, जैसे कि अभी मैंने आपको दिखाई है। तो आप इस बॉटल में डेटॉल क्लीनर भी भर सकते हैं, या फिर मैं तो जब भी मॉप करवाती हूँ तो मैं फ़िनाइल में डिप करके लगवाती हूँ। तो मैंने इस बॉटल में थोड़ी सी फ़िनाइल डाली है, बाकी सारा मैंने इसमें वाटर डाल दिया है। अब इस बॉटल को मैं इस मॉप में फ़िक्स कर दूँगी। ये मॉप भाई बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है और जितनी भी मैंने शॉपिंग की है उसमें मुझे ये सबसे ज़बरदस्त चीज़ लगी है, क्योंकि बैठ कर पोछा लगाना या वाइपर वाला पोछा लगाना, वो सारी चीज़ें फ़जूल हैं। उनसे जब आप पोछा लगा रहे होते हैं ना तो गंद सही तरह से सिमटता सिमटता ही नहीं है। काला काला छोटा छोटा सा गंद जो है वो फ़र्श पर रह ही जाता है। और मेरे घर में थ्रू आउट क्योंकि वाइट टाइल्स लगी हुई हैं तो मेरे घर में पोछा जो है ना वो बड़ा सफाई से लगाना ज़रूरी होता है। ये देखें जी, ये इसका मैं आपको दिखा देती हूँ। इस मॉप का जो पैड यहाँ पर लगा हुआ है ये माइक्रो फाइबर पैड है और बड़ा ही कन्वीनियंट है। इससे कोई कचरा कोई गंद फ्लोर पर नहीं रहता और दराज से आपको अगर आपका ये वाला ख़राब हो जाए पैड तो फिर आप दूसरा भी ख़रीद सकते हैं। अभी इस पैक में कोई एक्स्ट्रा पैड नहीं आया, ये सिर्फ एक ही था जो इसके साथ लगा हुआ आया है। यहाँ हैंडल पर स्प्रे करने के लिए ये एक दूसरा हैंडल दिया हुआ है नीचे, आप इस हैंडल को दबाते रहेंगे और उधर से पानी निकलता रहेगा।
हैंडल दबाओ। बस अब मॉप करो।
मॉप्स तो आपको काफ़ी तरह के मिल जाएंगे, स्पिन मॉप, फ्लैट मॉप और भी पता नहीं कितने मॉप, लेकिन जितना ज़बरदस्त ये मॉप मुझे लगा है ना मैं आपको बयान ही नहीं कर सकती, क्योंकि आप बाकी जितने भी मॉप्स लेते हैं ना उनके साथ एक बकेट होती है, आपने उस बकेट में पानी भरना है, फिर कोई उसमें फिनाइल डालना है, वो पानी गंदा हो जाता है, फिर आप उसको बाहर लेकर जाएंगी, फिर आप उसको चेंज करेंगी, उसमें साफ़ पानी भर कर लाएंगी। भाई ये चिक चिक और झंझट इस मॉप के साथ नहीं है। ये बॉटल भर कर लगा दें, ये बॉटल ख़त्म हो जाए तो आप अपने किचन से भी इसको रिफ़िल कर सकती हैं या अपने वॉशरूम से आप इसको रिफ़िल कर सकती हैं। बस रिफ़िल करें और मॉपिंग करें। इससे एक तो बहुत साफ़ सुथरी मॉपिंग होती है, दूसरा बेड के नीचे, सोफ़ा के नीचे, साइड में या इवन आपकी स्कर्टिंग पर भी ये बहुत आराम से मॉप कर देता है। अच्छा, इसकी जो प्राइस है वो है एक हज़ार नौ सौ चौरानवे रुपये, एक सौ निन्यानवे रुपये मुझे इसकी डिलीवरी चार्जेस के पड़े हैं। टोटल ये Spray mop मुझे मिला है जी दो हज़ार दो सौ छः रुपये में और ये मेरी अब तक की सबसे अच्छी शॉपिंग है। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ और इसको कहते हैं जी फ्लोर क्लीनिंग ब्रश। हम अपने वॉशरूम झाड़ू से साफ़ करते हैं, ठीक है, लेकिन झाड़ू जो है ना बेसिकली वो टाइल्स के लिए बना ही नहीं है, क्योंकि टाइल्स के अंदर होती है स्पेस। जब आप झाड़ू से अपने वॉशरूम क्लीन करते हैं तो फिर सारा जो गंद होता है ना वो टाइल्स की जो स्पेसेस होती हैं उनमें जमना शुरू हो जाता है। तो ये जो ब्रशेज़ होते हैं ना ये स्पेशली टाइल्स को क्लीन करने के लिए बनाए गए होते हैं। आप इससे कोई भी टाइल फ्लोर आराम से क्लीन कर सकते हैं, चाहे आप अपना वॉशरूम क्लीन कर लें, चाहे आप अपना किचन क्लीन कर लें, या फिर चाहे आप अपनी गैलरीज वगैरह क्लीन कर लें। तो अभी हम चलते हैं अपने वॉशरूम में। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा क्लीनर भी डाला हुआ है, थोड़ा सा मैंने पानी डाला हुआ है। इस प्रोडक्ट में बेसिकली दो चीज़ें हैं, एक इसका ब्रश या इसका स्क्रबर और दूसरा इसका वाइपर। ये प्रोडक्ट मैंने ख़रीदा ही इसीलिए था कि मुझे वॉशरूम के लिए फ्लोर ब्रश और वाइपर अलग अलग ना तो लेने पड़े और ना ही मुझे अलग अलग यूज़ करने पड़े, इसलिए मैंने इस प्रोडक्ट को बाई किया था। इस प्रोडक्ट की प्राइस है जी एक हज़ार चार सौ पचास रुपये और इस पर मुझे कोई डिलीवरी चार्जेस नहीं मिले। सबसे पहले तो जब मैंने इस प्रोडक्ट को खोला और जब मैं इसको असेंबल कर रही थी तो मुझे इसका मटेरियल कुछ अच्छा नहीं लगा। जैसे कि Spray mop का मटेरियल था ना, वो बहुत अच्छा मटेरियल था, इसका मटेरियल कुछ इतना इंप्रेसिव नहीं था। प्लस जब मैंने इसको बाथरूम में यूज़ करके देखा तो इसका ब्रश तो वाकई अच्छा है, लेकिन इसका जो वाइपर है ना वो किसी भी काम का नहीं है। वाइपर मुझे बिल्कुल ही फजूल लगा। तो अगर हमने ब्रश ही लेना है टाइल्स के लिए तो इस तरह के जो स्टैंडिंग ब्रशेज़ होते हैं, स्टैंडिंग फ्लोर ब्रशेज़ होते हैं, वो आराम से दराज पर अवेलेबल होते हैं, वो आप आराम से ब्रश वहाँ से ख़रीद सकते हैं। बहरहाल मुझे ये प्रोडक्ट कोई इतना इंप्रेसिव नहीं लगा, तो now it's up to you, अगर आप बाय करना चाहते हैं तो कर लें। मेरे हिसाब से इसका वाइपर बिल्कुल ही बकवास है, ब्रश इसका अलबत्ता ठीक है। सबसे आखिर में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ cleaning brushes with soap dispensers, और मैंने इनको किचन के सिंक्स साफ़ करने के लिए बाय किया है, या आप इससे अपने वॉशरूम्स के जो सिंक्स होते हैं वो भी आप साफ़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली तो इसमें कोई भी सोप डिस्पेंसर डालना होता है, आपके पास मैक्स है, विम है, जो भी है वो आप इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मेरे पास इस वक्त मैक्स ख़त्म हुआ हुआ था तो मैंने क्या किया, थोड़ा सा सर्फ लिया और उसके अंदर मैंने डाल लिया पानी, और बस ये हमारा जो एक क्लीनर है वो तैयार हो गया। और अब हम इससे साफ़ करते हैं जी अपना सिंक। एक सौ नब्बे रुपये इस एक ब्रश की प्राइस है। मैंने क्योंकि दो बाई किए हैं तो ये मुझे तीन सौ अस्सी रुपये के पड़े हैं। एक सौ उन्नीस रुपये इनके डिलीवरी चार्जेस हैं, तो ये दोनों ब्रशेज़ मुझे पाँच सौ तीन रुपये में पड़े हैं। लेकिन इस ब्रश की एक बात है, ये बहुत अच्छा काम करता है और इससे हमारे सिंक्स बहुत अच्छे साफ़ हो जाते हैं। अगर हम स्पंज वगैरह से सिंक साफ़ करते हैं ना तो पीली पीली सी मैल होती है जो जमती चली जाती है और साफ़ नहीं होती। बहरहाल these are too good for sinks. तो बस ये था मेरा आज का वीडियो। अगर आपको थोड़ा सा भी यूज़फुल, हेल्पफुल और अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं तो मेरी एनकरेजमेंट के लिए, मेरी मोटिवेशन के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आज की वीडियो आपको कैसी लगी। अपना ख्याल रखिएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आइंदा भी आप लोगों के लिए इसी तरह अच्छी अच्छी हेल्पफुल वीडियोज़ बनाती रहूँ। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।